नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब अफकोर्स बहुत बढ़े होंगे मैं हुआनिश फ्राम गैलक्सी ऑफ सैंसंग यूजर्स और आज हम देखने वाले कि क्या आपको ये सैंसंग गैलक्सी फिट ये 2021 में खरीदना चाहिए या नहीं 2019 का बैंड है ये देखते है 2021 में कैसा है पहले तो बात कर लेते इसकी कमफोर्ट की बहुत कमफोर्टेबल है स्ट्रेचेबल एकदम हाई कॉलिटी बैंड है इसका पसीना भी अगर आपको आयते कोई चिपचिपा हट वगेरा नहीं होती बहुत अच्छे से बैठ जाता है ये कमफोर्टेबल है और एक बार आपने हाथ में लगाया तो ये निकलता नहीं यह आसानी से स्टुर्डी फिट है इसका कुछी स्टरा बैठता है यहां से आपको डालना है और यहां से इधर ले जाना है और यहां पर आपना होल सिलेट करके आप रख सकते हो बहुत मस्ट कॉलिटी है इसकी कॉलिटी में कोई है और इसे आप स्विंग के जो तो भी ऑन हो जाता है और यह टाप स्क्रीन होने के कारण आप किदर से भी टाप कर सकते वह वाइबरेशन सेंज करके आगली स्क्रीन आपको दिखाता है 0.74 इंज का इमोलेट डिस्प्ले है यह और ब्ल्यूथ 5.0 वर्जन पर आता है और ज हात में है या नहीं पता ही नहीं चलता मिल्ट्री लेवल की डूरेबिलिटी आती है इसमें और 50 मिटर्स तक वाटर रेजिस्टंट भी है यह और हाँ इसमें बाकी फीचर्स भी आते जैसे आटो वर्काउट डिटेक्शन मोड स्लीप मोड आता है और आपको 24 आर्स का हार् और अभी फिलाल इसकी प्राइज रुपीज 2,000 है इसका में डिस अडवांटेज एक ही है वो है इसकी बैटरी लाइफ जी हाँ 70 एमेज की बैटरी है जो सिर्फ 4 दिन तक जाती है आपको चार्ज करना पड़ता है इस प्रकार का चार्जर मिलता है आपको इस प्रकार इस Samsung Galaxy Fit E की पर बैटरी लाइफ इसका बहुत बड़ा मेजर डिस अडवांटेज है सिर्फ 4 दिन की बैटरी लाइफ है आपको चार्जिंग करना पड़ेगा हर 3-4 दिन में अब Galaxy Fit 2 से में इसका comparison नहीं कर रहा हूँ जो अभी अभी latest model launch हुआ है क्योंकि इसकी price अभी 2000 है और Galaxy Fit 2 launch हुआ है 4000 का वैसे अच्छा है वो Galaxy Fit 2 आपका बजट अगर 4000 का हो तो आप वो ले सकते हैं और हाँ Galaxy Fit E 2021 में आप ले सकते हैं बहुत अच्छा बैंड है यह 2000 में इसका major disadvantage एक ही है कि इसकी battery life बहुत कम है 3-4 दिन में आपको charging करती रहना पड़ेगा और tap screen ने यह ध्यान नई है और black and white display है तो यह अगर आपको पसंद आता है तो ही इसकी तरफ जाइए और हाँ white color सोच के लिजेगा क्योंकि white color पहले इसका यह जो अंदर का plastic है white color का वैसा था और अब सारा खराब हो गया है band की quality अच्छी है पर white color होने के खरण खरब हुआ है black और yellow color भी मिलते है आप वो भी ले सकते है तो अब इसके app से related watch faces के बारे में वगरा बात करते है आपको दो app डाउनलोड करने पड़ेंगे एक है galaxy wearable और एक है samsung health जो आपको सारे अपने footsteps हो गये heart rate हो गये सब इसमें बत को यहां पर आपको दिखेंगे बात करें तो आपको 20 options मिलते हैं watch faces में चूज करने के लिए बहुत सारे heart rate step start health info big time battery date info 1 weather बहुत कुछ मिल जाता है आपको यहां बीजट मिलते है heart rate का मिलता है steps weather sleep calendar यह सब मिलते हैं आपको यहां और हाँ बाकी सब है find my band करके भी feature है जो start करन तो आपको आराम से band मिल जाएगा आपका notifications भी आप इधर से access कर सकते हो directly app select कर सकते हो और जैसा चाहिए वैसा customize कर सकते हो screen time out है सब कुछ है और advance settings में आपको यह भी मिलता है screen wake up कैसे करने lift wrist करके या फिर double tap करके बहुत पर रखे गया वो ज्यादा better option है dim screen do not disturb वो भी सब आते हैं इसमें backup भी ले सकते हैं आपके data का आप और हाँ band में कभी कबार software updates भी आते हैं अगर कुछ समझ में नहीं आया तो user manual भी है इसमें और हां बाकी तो सारी information है इदर आपको मिल जाएगी अलाम लगा सकते हो आप इसमें weather भी चेक कर सकते हो आपका और अब Samsung health इस app के बारे में बात करते हैं हम तो यहाँ पर आपको steps दिखता है active time दिखता है आप यह भी कर सकते हो कि आपने दिन में कितने glass of water व यह app बहुत अच्छा है Samsung का health वाला वेट आप BMI वगरा इदर से निकाल सकते हो weight height आपको सब यहाँ पर feed करना पड़ेगा food calories maintenance वगरा सब कुछ यहाँ पर आपको मिल जाएगा कर सकते हो आप एक size auto workout mode वगरा जो है इससे related है और auto sleep mode भी है आपको यहाँ पता चल जाएगा अ तो कैसी आपकी sleep हुई है अच्छी हुई है moderate हुई है deep sleep हुई है सब कुछ बता देता है यह और बहुत सारे भर-बर के features दिये हुए इस app में दोस्तों वीडियो के end में मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि अगर आपको Samsung का एक band चाहिए 2000 का तो यह अच्छा है बस याद रखे गया कि यह एक black and white screen है और एक tap screen है और battery life इसकी कम है 3-4 days की है आपको charging करने पेड़ेगी बार-बार पर 100 minutes में चार्ज हो जाता है 2021 में यह अभी भी decent है यह band के अंदर का unit आप इस प्रकार निकाल भी सकते हो थोड़ा hard निकालना sturdily fit है पर निकाल सकते हो पर जरूरत पढ़ है तो नीचे comments में link देना आपको जो वीडियो चाहिए वो मैं मेरी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपको बना के दे सकता हूँ तो बस दोस्तों फिलाल तो वीडियो में इतना ही है देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनेवाद वीडियो अच्छा लगा हो त अच्छे comments में मुझे आपने doubts हो तो जरूर पूछना में उन पर reply करूंगा और हाँ चैनल को subscribe जरूर करते ना क्यूंकि ऐसे ही बहुत सारे वीडियो आपके लिए आ रहे तो बस दोस्तों फिलाल तो वीडियो में इतना ही है मिलते आगली वीडियो में तब तक के लिए अल